हाय फ्रेंड्स, मैं दीपाश्री स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Deepashree Kumari में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे तिल और गुड़ के लड्डू और बर्फ़ी, जो बहुत ही क्रंची बनने वाली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तिल और गुड़ के लड्डू बनाने के लिए हमने एक केजी तिल लिए हैं। ये सफ़ेद वाली तिल है और ये काली वाली एक आध इसमें आ गई है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। तिल को हम फटक कर साफ कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम सभी तिल को भून लेंगे। तिल को हम धीमी आंच पे भूनेंगे, जिससे कि तिल अच्छी तरह से फूल जाए। और इसके बाद इसे हम हल्का सा ब्राउन होने देंगे, बस थोड़ा ही हल्का सा, और ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि तिल का हल्का हल्का सा कलर चेंज हो रहा है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से हम सभी तिल को भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सभी तिल को हमने भून लिया है। और अब हम गुड़ की चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने 400 ग्राम गुड़ लिए हैं। तो एक केजी तिल में लगभग 400 ग्राम गुड़ हमें चाहिए। और अब हम एक बड़ा सा पतीला लेंगे और उसमें हम एक कप पानी डालेंगे। ये चाय वाली कप से हमने एक कप पानी ली है। और अब हम इसमें 400 ग्राम जो गुड़ लिए हैं उसे हम डाल देते हैं। पानी हम जितना कम डालेंगे चाशनी हमारी उतनी ही जल्दी बनकर तैयार होती है। इसे हम धीमी आंच पे पहले मेल्ट होने देंगे। तो गुड़ को हम अच्छी तरह से मेल्ट होने देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गुड़ मेल्ट हो रही है। तो जब कुछ इस तरह की जब हो जाएगी तो यहाँ पे हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे गैस को। और आप देख सकते हैं कि ये सभी मेल्ट अच्छी तरह से हो चुकी है। तो इसे हम एक बार छान लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा सा कटोरी ली है, उसके ऊपर हमने एक छलनी डाल दिए हैं और इसे हम छान लेते हैं। इससे क्या होता है कि इसमें जो गुड़ में जो भी खड़ वगैरह होती है एक्स्ट्रा चीज़, वो छन जाती है और ये साफ गुड़ हो जाती है। तो यहाँ पे हमने वापस इसे पतीले में डाल दिए हैं और इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। और यहाँ पे गुड़ में उफान आना शुरू हो गया है तो हम इसे चेक करके आपको दिखा रहे हैं कि अभी इसमें कोई तार की चाशनी नहीं बन रही है, एक भी तार इसमें नहीं बन रही है। तो इसे हम लगभग पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। और अब हम आपको दिखा रहे हैं कि आप देख सकते हैं कितनी सारी इसमें तारें बन रही हैं। और ये थोड़ी ही देर में सूख कर कड़ी हो जाती है। तो ये चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। और गुड़ को इस तरह से देखने से भी पता चल सकता है कि गुड़ में पानी की मात्रा नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए जितना कम हम इसमें पानी डालेंगे, ये उतनी ही जल्दी पाक हमारी बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे हमने इसे नीचे उतार लिए हैं और अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके तिल डालेंगे। तो बस थोड़ा थोड़ा सा इसमें भी हम डालते हैं, एक बार हम सभी तिल को नहीं डालेंगे और इसे हम इस तरह से मिलाते हुए अच्छी तरह से मिला लेंगे एक समान। और यहाँ पे हम बचे हुए सभी तिल को हम डाल दे रहे हैं और इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तिल और गुड़ दोनों अच्छी तरह से मिल चुकी है। तो अब हम हल्का सा पानी हाथ पे लगाएंगे और छोटे-छोटे हम इसके लड्डू तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं हल्के हाथों से ही इसे हमने रोल किया है और ये लड्डू हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अभी ये गर्म है और जब ये ठंडी होती है तो ये बिल्कुल करारे और क्रंची बनती है। इसी तरह से हमने और भी लड्डू तैयार कर लिए हैं। और अब मैं आप लोगों को इसकी बर्फ़ी बनाकर दिखाती हूँ। तो हमने यहाँ पे एक प्लास्टिक लिए हैं और उस पे हम तिल और गुड़ वाले मिश्रण को हम डाल देते हैं और इसके ऊपर से भी हम प्लास्टिक को इस तरह से दबा देंगे और बेलन से इसे हम अच्छी तरह से फैला लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे हमने बिल्कुल दबा दबा कर इसे चारों तरफ से इसे बेल लिए हैं। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने प्लास्टिक को हटा लिए हैं और चाकू से इसे हम बर्फ़ी शेप में काट लेंगे। आप कोई भी शेप में इसे काट सकते हैं या कोई भी आकार में इसे आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे कट कर लिया है और अब हम सभी को अलग करके हाथों पे हल्का सा शेप देते हुए इन सभी को हम अलग कर लेंगे। और ये भी जब थोड़ी देर ठंडी होती है तो इसके बाद ये बहुत ही क्रंची बनती है। और इसे आप एक बार बनाकर पूरे सर्दी इसे आराम से खा सकते हैं और इसे आप स्टोर करके भी महीनों दिन रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.